हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त रॉबिन सिंह और फ्रेंड्स आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा चूड़ीदार बाजू कैसे बनाई जाती है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में पूरा ट्यूटोरियल आपको सीखने को मिलेगा और साथ ही साथ फ्रेंड्स मैं आपको ये भी बता दूं, अगर आपको स्टिचिंग का शौक है तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो दोस्तों अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स चूड़ीदार बाजू बनाने के लिए देखिए सबसे पहले बाजू की लंबाई का आपको नाप लेना है। ये देखिए पूरा नाप लेना है। ये इनकी फुल जो बाजू की अगर बात की जाए तो वो आ रही है फ्रेंड्स इक्कीस इंच, तो यानी ट्वेंटी वन इनकी बाजू की लंबाई है। और आगे से जो कलाई का नाप लेना है बिल्कुल फिक्स, ये देखिए कलाई का जो आगे से फिक्स नाप है वो है सात इंच। और इसके बाद आपको नाप लेना है इस भुजा का, यानी कि आर्म होल का आप कह सकते हो। ये देखिए वो इनका आ रहा है तेरह इंच। और फ्रेंड्स केवल तीन ही नाप की जरूरत पड़ेगी। अब इस नाप के अकॉर्डिंग हम फ्रेंड्स जो है Churidar Baju Ki Cutting और स्टिचिंग करते हैं। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हो ये मेरे पास टोटल एक मीटर कपड़ा है और ये जो कपड़ा है फ्रेंड्स इस कपड़े को बोला जाता है ग्लेस कॉटन। आप किसी भी प्रकार के कपड़े में चूड़ीदार बाजू बना सकते हो। तो फ्रेंड्स ये देखिए जो एक मीटर कपड़ा है सबसे पहले हमने इसको बिछाना है ट्रायंगल शेप में। तो ट्रायंगल शेप में कैसे बिछाना है ये देखिए, आप इसकी एक ट्रायंगल बना सकते हो इस प्रकार से। ये देखिए कि इधर से भी कोई सा भी कॉर्नर उठाकर आपको उसकी ट्रायंगल बनानी है। ये देखिए कि इसको मैं जो ट्रायंगल शेप मैंने बना ली है। अब आपको मैं दिखाता हूँ इस प्रकार से जब ये ट्रायंगल शेप बन जाती है तो फ्रेंड्स अब आपको क्या करना है, अच्छे से ट्रायंगल शेप बनाने के बाद अब आपको इसको इस प्रकार से फोल्ड करना है। ये देखिए तो इस प्रकार से फोल्ड करने से फ्रेंड्स क्या होता है कि जो दोनों बाजू हैं, दोनों बाजू आप बहुत आसान तरीके से आपकी इतने बड़े कपड़े में से आराम से निकल जाएंगी। तो फ्रेंड्स इस तरह से कपड़े को बिछाने के बाद जो सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट काम इसके अंदर होता है वो क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक सीधा निशान लगाना है इस प्रकार से। वो क्यों लगाना है, क्योंकि ये देखिए यहाँ से कपड़ा छोटा बड़ा है और सीधा निशान लगाने से इसका जो है एक लेवल बन जाता है। तो फ्रेंड्स ये देखिए सीधा एक मैंने निशान लगा लिया है और बिल्कुल जस्ट इसके निशान के नीचे आपको तीन इंच पर एक निशान और लगाना होता है, जो कि हमें आर्म होल की कटिंग करने के लिए किसी प्रकार की बाजू क्यों ना हो तीन इंच का एक डाउन पे निशान लगाना होता है। ये देखिए इस प्रकार से मैंने तीसरा जो है दूसरा निशान भी लगा लिया है। अब फ्रेंड्स करना क्या है आपको, सबसे पहले आपको बाजू की लंबाई का नाप लेना है। इस जगह से आपको बाजू की लंबाई का नाप लेना है। बाजू की लंबाई थी फ्रेंड्स वो थी इक्कीस इंच, तो इस प्रकार से सीधा इक्कीस पे आपको निशान लगा लेना सीधा। ये देखिए अब ये निशान लगाने के बाद अब आपको फ्रेंड्स बाजू की जो आगे से कलाई का नाप था वो था सात और सात का आधा होता है साढ़े तीन। ये साढ़े तीन इंच पे आपको इस प्रकार से निशान लगा लेना है। अब फ्रेंड्स इस जगह से आपको लगभग छः इंच पर नीचे एक निशान लगाना है। ये देखिए क्योंकि जो आर्म होल का जो नाप लिया था मैंने वो लिया था मैंने तेरह इंच, तो इस जगह से आपको तेरह का आधा ले, लेना है साढ़े छः। ये देखिए तो इस प्रकार से फ्रेंड्स अब इन निशानों को आपस में आपको मिलाना है। ये देखिए इस प्रकार से।
और जो भी आपका जो आर्म होल का साइज़ हो, जो भी सीने के अकॉर्डिंग बन रहा हो, वही उतना आप यहाँ से रख सकते हो, साढ़े सात आठ इंच जो भी आपका साइज़ आ रहा हो। मैं जनरली ये यहाँ पर एक निशान लगा देता हूँ, ये देखिए इस प्रकार से, क्योंकि आज की जो वीडियो का जो मेन मकसद है वो आपको चूड़ीदार बाजू की कटिंग बताना है। अब फ्रेंड्स वही फार्मूला है जैसे हम बाजू की कटिंग करते हैं, यहाँ से आपको ढाई इंच छोड़ते हुए अब इसको इस प्रकार से मिलाते हुए इस पॉइंट पे मिलाना है। और ये देखिए आपकी इस प्रकार से जो बाजू की आपको शेप नज़र आ रही होगी। अब तक की फ्रेंड्स ये जो बाजू है ये बिल्कुल एक नॉर्मल बाजू की तरह ही इसकी मैंने जो है कटिंग करनी है, आप देख सकते हो। लेकिन फ्रेंड्स जब भी आपने चूड़ीदार बाजू की कटिंग करनी है तो उस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जिस प्रकार से इस कपड़े को मैंने बिछाया है उसी प्रकार से आपको बिछाना है, क्योंकि ये कपड़ा इस समय उरे भी है। जिस प्रकार से चूड़ीदार पजामे की कटिंग होती है उसी प्रकार से इस कपड़े को हम उरे भी रखते हैं। अब फ्रेंड्स अब दिख रहा होगा आपको आगे ये वाला एक्स्ट्रा कपड़ा। अब इसका क्या फार्मूला ये देखिए, यहाँ से है साढ़े तीन इंच, तो जहाँ तक आपका साढ़े तीन इंच तक आ रहा है वहाँ तक आप सीधा इसमें इस प्रकार से निशान लगा दें। ये देखें यह है साढ़े तीन, साढ़े तीन पे मैंने निशान लगाया है। अब फ्रेंड्स ये जो एक्स्ट्रा जो कपड़ा है ना, ये देखिए बाजू की तो लंबाई हो गई ये वाली, यहाँ से लेकर यहाँ तक। अब ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा ये सारा हमारा आएगा चूड़ियों के काम। लेकिन फ्रेंड्स इसमें जिस चीज़ का हमें ध्यान रखना है वो ये है कि आप आगे बाजू में चूड़ी कितनी रखना चाहते हो, चार इंच, पाँच इंच, छः इंच, सात इंच, जितनी भी चाहो उतनी रख सकते हो। तो इसमें फ्रेंड्स मैं बाजू की जो आगे से जो चूड़ियों का जो माप है वो रख लेता हूँ आठ इंच। ये देखिए आठ इंच पे मैं इस प्रकार से निशान लगाऊंगा तो आठ इंच की आराम से हमारी चूड़ियाँ बन जाएंगी। तो फ्रेंड्स ये जो निशान है इस निशान पे तो हो जाएगी हमारी सिलाई, और इसके अलावा हमें एक्स्ट्रा जो मार्जिन है इस प्रकार से यहाँ से मार्जिन रख लेना है। जितना भी आप चाहो डेढ़ इंच, दो इंच, जितना चाहो आप एक्स्ट्रा मार्जिन रख सकते हो। ये देखिए इस प्रकार से इस पर मैं मार्किंग कर रहा हूँ। अब फ्रेंड्स मार्किंग मैंने अच्छी तरह से कर ली है। अब मैं आपको बताता हूँ इसकी कटिंग कैसे होगी। ये देखिए तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो चूड़ीदार बाजू की मैंने जो कटिंग कर ली है, और ये जो पॉइंट है ये पॉइंट है हमारा, यहाँ तक तो हमारी फिक्स बाजू रहेंगी। इसके अलावा जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ये हमारा चूड़ियों में काम आ जाएगा। अब फ्रेंड्स इसमें आगे और पीछे जैसे हम नॉर्मल बाजू में कटिंग करते हैं, आर्म होल की जो गोलाई होती है यहाँ पर भी आपको आधा इंच का मार्जिन इस तरह से कटिंग कर देना है। ये देखें तो फ्रेंड्स अब ये देखिए इस प्रकार से बाजू हमारी जो है कट चुकी है। अब इसको सिलने के लिए सबसे पहले क्या करना है, आपको आगे वाला जो पोर्शन है ये वाला, इसको आधा इंच करीब इतना फोल्ड करना है, दोनों तरफ से फोल्ड कर लें। और फोल्ड करने के बाद अगला प्रोसीजर मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए आगे से आधा इंच मैंने फोल्ड कर लिया है। अब आपको ये जो सीधी सिलाई है इस, इस चीज़ को आपको समझना है फ्रेंड्स, ये जो सिलाई सीधी आपको कभी भी नहीं लगानी। ये सिलाई को कैसे लगाना है ये देखिए, यहाँ से आपको सबसे पहले एक निशान लगाना है चार इंच पे। ये देखिए आप देख सकते हो ये चार इंच पे मैंने निशान क्यों लगाया इसके बारे में आपको बताता हूँ। और ये सिलाई आपको जब भी लगानी है फ्रेंड्स, इस सिलाई को लगाने का एक तरीका होता है, क्योंकि आगे इसमें हमने लगाना है टिच बटन, तो यहाँ से आपको सिलाई शुरू करनी है और ये चार इंच तक आपको आधा इंच का मार्जिन लेते हुए इस सिलाई को यहाँ तक लेकर आना है। और इसके बाद इसे आप इस प्रकार से ले जाकर और यहाँ से आपको जो भी आपकी कलाई का साइज़ है, जैसे सात है तो साढ़े तीन इंच पे मैंने निशान लगा दिया है। ये जो निशान है इसको इस प्रकार से सीधा लेकर आना है और आगे इसमें लगेंगे बाद में टिच बटन। तो पहले फ्रेंड्स ये सिलाई लगा के आपको दिखाता हूँ, फिर इसका मैं आपको लुक भी बताता हूँ कैसे सिलाई ये लगेगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए आधा इंच का मार्जिन यहाँ से लेना है आपको और ये देखिए किस प्रकार से सिलाई लगेगी। तो फ्रेंड्स जब आप इसमें इस प्रकार से सिलाई लगा लेते हो तो इसके बाद आपको इस सिलाई को एक बार ज़ोर से यूँ खींचना है। देखें इस प्रकार खींचने से सिलाई क्या बीच में टूट जाती है। ये देखिए आप देख सकते हो, क्योंकि कपड़ा उरे भी होता है और इस इसमें जब आप इस प्रकार खींचते हो तो एक बार सिलाई जब टूट जाती है तो इसके बाद आपको दोबारा सिलाई लगानी पड़ती है। एक तो सिलाई डबल लग जाती है और आपकी जो सिलाई है वो भी मजबूत हो जाती है। तो सेम अब इसी के ऊपर आप एक सिलाई दोबारा ज़रूर लगा दें। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो सिलाई मैंने लगाई है, जिस प्रकार से मैंने आपको बताया था उसी प्रकार से सिलाई आपको लगानी है। अब बाजू को करेंगे हम सीधा और सीधा करने के बाद इसका मैं आपको एक लुक दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से बाजू का आपको मैं सीधा करके मैंने लुक दिखा दिया है। अब ये जो आगे का जो पोर्शन है फ्रेंड्स, ये जो थोड़ा खुला हुआ पोर्शन है, ये जो चार इंच का मैंने गैप रखा था, अब आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पे फ्रेंड्स आपको साढ़े तीन इंच पे पहले निशान लगाना है, क्योंकि आपकी जो कलाई का साइज़ जो मैंने आपको बताया था वो था सात इंच और सात का आधा होता है साढ़े तीन। ये देखिए इस प्रकार से साढ़े तीन इंच पे इस प्रकार थोड़ा सा नाखून से प्रेस कर लें अच्छी तरह से इसको, और ये जो प्रेस के जो निशान बने, अब यहाँ पर फ्रेंड्स ये देखिए दो इंच, ये जो चार इंच का जो टोटल गैप था इसमें दो इंच पे आपको एक निशान लगाना है इधर, एक इधर लगाना है, एक निशान इधर लगाना है और एक निशान लगाना इधर। और फ्रेंड्स इस जगह लगाएंगे हम टिच बटन। ये देखिए टिच बटन है और ये टिच बटन जो है फ्रेंड्स इसको लगाने से क्या है कि जो बाजू है आराम से पहनी जाएगी और पहनने के बाद इसको टिच बटन को आप बंद कर लोगे तो बहुत ही अच्छा इसका एक लुक आएगा। और फ्रेंड्स टिच बटन लगाने के बाद इसका जो फाइनल लुक है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो टिच बटन लगाना बहुत आसान है, टिच बटन आप लगा सकते हो आसानी से और इसको इस प्रकार से आपको बंद करना है और बाजू पहनने के बाद टिच बटन आपको इस प्रकार से बंद कर लेना है और बहुत ही अच्छा इसका फ्रेंड्स इस प्रकार से लुक आ जाता है। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि चूड़ीदार बाजू कैसे बनाई जाती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.